अब, अब यहूदियों से नफरत का जो आज सिलसिला चल रहा है, मेरा ख्याल है एक दफ़ा आपको फिर वीडियो दिखाई दी जाए। है, वीडियो थोड़ी मज़े की है, ज़रा आपको दिखाते हैं कि इस वीडियो में है क्या। <laughs>
साहब ने जितनी गालियां आती हैं इसराइल को निकालेंगे, अदब अपने पढ़े लिखे लोगों होने का सबूत देना है। इसराइल मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, फलस्तीन जिंदाबाद, हम मुसलमानों के साथ हैं इंशाअल्लाह। हम इसराइल की माँ को।
तो ये जो, अ, इसराइल की को माँ बहन की गालियाँ दी जा रही हैं, उसके पीछे वजह क्या है? यहूदियों से इतनी नफरत क्यों है? एक तो ये फ़लस्तीन का मसला ना, चलो इसराइल फ़लस्तीन तो अभी स-, सत्तर पचहत्तर साल पुराना ना, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि कुरान में यहूदियों के साथ नफ़रत दिखाई गई है। सूरह माइदा की, अ, जो फिफ्टी फर्स्ट आयत है, यहूदियों नसारों को दोस्त ना बनाओ, और फिर जो बाद में एटी सेकेंड आयत है कुरान की इसी चैप्टर सूरह माइदा की, उसमें कहा कि यहूदी जो है सबसे बड़े दुश्मन हैं तुम्हारे, क्रिश्चियंस फिर भी चल जाएंगे, इख्तलाफ हो गया लेकिन चलो। तो इसकी वजह क्या है? अब देखें रसूल अल्लाह किस तरह बैठे बिठाए चिढ़ में, यहूदियों की चिढ़ में चीज़ें किया करते थे। ये देखें, ये है तिरमिज़ी की हदीस है और सुनन अबी दाऊद की हदीस है कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह बैठे हुए थे, चलो वो वाली तो थोड़ी, ए, मेरा ख्याल, अ, दाइफ है, लेकिन अगली वाली हसन है, मैं आपको सही भी दिखाता हूँ कि एक दफ़ा रसूल अल्लाह खड़े हुए नमाज जनाजा के लिए और, अ, खड़े रहे तब तक जब तक लाश को कब्र में उतार नहीं दिया गया। तब वहां से एक यहूदी गुजरा, <laughs> उसने भी कहा कि मैं शरारत करता हूँ। उसने कहा ओ ये तो हम वैसे ही हैं, ये तुम तो वैसे ही काम कर रहे हो जैसे हम करते हैं। तो रसूल अल्लाह ने फौरन ही बैठ गए, उन्होंने कहा नहीं आज के बाद ऐसा नहीं करना क्योंकि ऐसे यहूदी करते हैं। किधर गया आपका अल्लाह मियाँ का तरीका? क्या आपने वही का इंतजार नहीं करना था रसूल अल्लाह? ये तो साफ पता चल रहा है चिढ़ में रसूल अल्लाह चिढ़ में कर रहे हैं। यानी आप खड़े हुए हैं, आप कहना अच्छा जी हम खड़े हुए हैं इस तरह, चलो जी खड़े हो जाते हैं, हम खड़े हुए हैं, हम खड़े हुए हैं जी, ओह जी चलो जी लाश नू अंदर उतारो, यहूदी गुजरा है, हे मोहम्मद how you doing, कैसे हो मोहम्मद, मैं ठीक हूँ। अरे यार मोहम्मद आप तो वैसे ही हैं खड़े हुए हैं जैसे हम खड़े होते हैं। नहीं आज के बाद ऐसे नहीं करना। तो चिढ़, चिढ़, चिढ़ में। इसी तरह की हदीस यहूदियों की चिड़ में ये सुनन इब्न माजा की बड़ी मशहूर है कि मसीही और जो यहूदी हैं वो अपने बालों को रंगते ही नहीं है, तो तुम वैसे करो, उनसे उल्टा काम करो। इब्न माजा की भी यही हदीस है, सही बुखारी की भी यही हदीस है, यानी उनसे उल्टा काम करो, जो वो करेंगे वो। जब बच्चों में नहीं लड़ाई हो रही होती कि बच्चा यूं करेगा, वो कहेगा मैंने भी ऐसे करना, वो करेगा ऐसे करना, अच्छा अब उल्टी लड़ाई चल रही है तो वो उसका उल्टा करेगा। तो ये ये मज़हब है कायनात का बनाने वाला, ब्लैक होल्स, हज़ारों खरबों सितारे बनाने वाला, निज़ाम शमसी, ज़मीन कैसे घूम रही है सूरज के गिर्द, जो कि वो भी खैर उसे नहीं पता था। ये ये बनाने वाला ये हरकतें करवाएगा अपने बंदे के साथ कि यार वो जो कर रहे हैं उसका उल्टा करना। और ये सिर्फ ये एक दो हदीसें नहीं इसी तरह की, ये देखें, ये सुनन नसाई में भी ये दो जगह पे ये हदीसें आई हैं कि मसीही और यहूदी जो है अपने बालों को कलर नहीं करते, तो तुम भी उनसे उल्टा करो। अब रसूल अल्लाह को पता नहीं चला कि उन्होंने एक फैशन ट्रेंड सेट कर दिया है। <laughs> वो आजकल चलता ना, हज़रत सुलेमान आयरन मैन थे, तो पता नहीं हज़रत ईसा पता नहीं क्या थे वो। तो रसूल अल्लाह जो थे पहले ट्रेंड सेटर थे, फैशन जो आप वर्साची वर्सूची और ये गुची शूची जो पता नहीं क्या चने बेचते हैं नजर आएंगे। रसूल अल्लाह ने एक नया फैशन ईजाद किया उन्होंने, तो उसका नतीजा क्या निकला? <laughs> ये, ये जो आपने देखा ना, ये मेहंदियां जो मुंह पर मली होती हैं उन्होंने, शक्ल का बेड़ा गर्क करा लेना <laughs> सुन्नत के चक्कर में। तो ये इस हदीस का नतीजा है। अक्सर अगर आप लोग सोचते हैं ना कि ये ये क्या है यार, ये कोई अपनी शक्ल को इतना मज़ीद ख़राब क्यों करेगा, यानी ठीक है अगर आपके बाल सफ़ेद हो जाएं तो आप you know थोड़ा बालों को काला कर लें, ब्लॉन्ड बन जाएं। काले के ऊपर ब्लॉन्ड बाल नहीं ना चलते, लेकिन जब मैंने मेरे बाल सफ़ेद हो जाएंगे ना तो मैं ब्लॉन्ड ब्लॉन्ड ज़रूर करूँगा। तो एनी how, तो कोई ज़रा स्टाइल बनाए, कोई ज़रा बीयर्ड को कोई अच्छा, उन्होंने मुंह से मेहंदी मलना शुरू कर दी। <laughs> नूरानी, कितने नूरानी चेहरे हैं ये। <laughs> चार का कह रहे हैं अगर यहूदी, हाँ अगर यहूदी खाना खाता है पानी पीता है तो फिर इसका उल्टा क्या होगा? नहीं नहीं वहां पे नहीं, <laughs> वहां पे खाना नहीं छोड़ेंगे वो। <laughs> हाँ वैसे एक बात है ना, अल्लाह बंदा पूछे रसूल अल्लाह से, मैं होता वहाँ पे ये भाई होते हैं चार वक्त गाय होते हैं, उन्होंने यही पूछा रसूल अल्लाह हर काम हमने उनसे उल्टा करना है यहूदियों से, तो यहूदी तो you know खाना भी खाते हैं, पानी भी पीते हैं, बाथरूम भी जाते हैं। अच्छा लेकिन डिंग डोंग अपोजिट कर दिया, उसके ऊपर आयत आई है। यहूदी जो थे सिर्फ you know missionary करते होते थे, यानी ढका ढक। <laughs> तो उसके ऊपर वो जो मशहूर नहीं आयत बड़ी कि औरतें तुम्हारी खेती हैं, इनके ऊपर जहाँ से मर्जी आओ, तो वो इसलिए आई थी क्योंकि औरतें कहती थी, क्योंकि यहूदी जो थे वो डिंग डोंग सिर्फ एक ही पोजीशन में करते थे और उनका ये मानना था कि अगर उन्होंने थोड़ा ज़्यादा you know enjoy करने की कोशिश की, you know against the wall, kitchen counter, sofa, bed, <laughs> all fours, <laughs> अगर वो स्टाइल किया तो बच्चे आंधे, लूले, लंगड़े, काने वगैरह पैदा हो सकते। तो इनको ख़त्म करने के लिए, उनको गलत साबित करने के लिए अल्लाह मैंने आयत उतार दी। अल्लाह मैंने आयत नहीं उतारी कि जरसीम जरासीम क्या होते हैं, वायरसेस क्या होते हैं, नहीं नहीं वो छोड़ो, अल्लाह मैंने कहा डिंग डोंग हर स्टाइल से किया जाएगा। <laughs> तो ये ये इन्होंने काम किए हैं बहरहाल। एनी how, मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।